नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कन्या राशि का जनवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का जनवरी 2023 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कन्या राशि के बारे में। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे रवि से या फिर सूर्य से। सूर्य जो कि आपके राशि का व्यय है, जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 15 तारीख के बाद यह आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। तो पिछले करीबन 10-15 दिनों में आपने देखा होगा घर के जो लोग हैं उनके साथ जो आपकी हार्मनी है वो ठीक ठाक नहीं चल रही। खास करके घर के जो पुरुष वर्ग है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो रही है। अब ये जो बात है वो करीबन 10-12 दिनों तक चलेगी, उसके बाद ये जो बातें हैं वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होती हुई नजर आएगी। उसी प्रकार इसके बाद का जो समय है उसमें अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो कुछ अच्छे फायदे वगैरह आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो कुल मिला के आपको करीबन 10, 15 या 16 तारीख तक आपको थोड़ा सा जो सहन करना होगा। उसके बाद का जो शनि रवि का जो भ्रमण होगा वह आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। अब ये जो मंगल ग्रह है, ये मंगल ग्रह आपके राशि के लिए नंबर एक का अशुभ ग्रह माना जाता है, जो कि आपके राशि का अष्टमेश भी है और आपके आपके राशि का तृतीयेश भी है। सबसे महत्वपूर्ण ऐसा ग्रह है जो कि सीधे सीधे आपका जो स्वास्थ्य है, आपकी जो हेल्थ है, उस पर असर करता है। अब ये जो मंगल ग्रह है, यह मंगल ग्रह आपके भाग्य भाव में भ्रमण कर रहा है। पिछले करीबन दो महीने में, खास करके तीन चार महीने में वैसे भी आपने देखा होगा, मतलब करीबन अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इन तीन महीने में आपने देखा होगा कि स्ट्रेस आपको बहुत ज्यादा आ रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर भी, वहां पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी इंटरेक्शन जो है वो काफी अच्छी नहीं चल रही है। स्वास्थ्य के बारे में स्ट्रेस लेवल काफी बढ़ रहा है। अब ये जो बात है वो खास करके नवंबर और दिसंबर में आपने बहुत ही ज्यादा एक्सपीरियंस की होगी, बहुत ही ज्यादा अनुभव की होगी और ये अभी तक भी बात चल रही है। लेकिन जनवरी के करीबन 13-14 तारीख के बाद ये जो ये जो स्थिति है, आपकी जो मानसिकता है, आपकी जो दृष्टि है या फिर आपका जो स्वास्थ्य है, इसमें धीरे-धीरे बदलाव देखा जाएगा जो कि पॉजिटिव रहेगा। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि पूरी तरह से जो जो बात है एलिमिनेट हो जाएगी, लेकिन कई मायने में इसकी जो इंटेंसिटी है, उसकी जो तीव्रता है वो कई मायने में कम हो जाएगी, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। वैसे भी देखा जाए तो आपकी जो राशि है वो स्ट्रेस में काफ़ी जल्दी आ जाती है। मतलब अगर सिचुएशन आपके फेवर में नहीं हो तो बहुत ज़्यादा सोचते हो आप, दिन भर दिन रात आप उसी के पीछे लगे रहते हो और आपका जो मानसिक मानसिक संतुलन है वो आप खो देते हो। लेकिन चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
क्योंकि करीबन जनवरी के 15-16 तारीख के बाद का जो समय है उसमें जो भी स्ट्रेस पिछले करीबन दो ढाई महीने में डेवलप हुआ था वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे आप ही के राशि का जो स्वामी है बुध। अब ये जो बुध है, ये बुध आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा, जो कि पूर्ण महीना आपके चतुर्थ भाव में ही भ्रमण करने वाला है। ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही बढ़िया बात है, क्योंकि घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वह धीरे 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 नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे और आप दोनों में जो हार्मनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है, आपका जो बर्ताव है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी किसी भी प्रकार के बड़े प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको नहीं आएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो बुध का भ्रमण है वो भी आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। अब ये जो गुरु ग्रह है, ये गुरु ग्रह आपके सप्तम भाव में भ्रमण कर रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। स्वयं के राशि में, सप्तम भाव में, इस वजह से आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो इंटरेक्शन है उसमें बहुत ही अच्छा बदलाव देखा जाएगा और काफी पॉजिटिव रहेगा। हालांकि ये जो गुरु था, ये गुरु पिछले करीबन तीन चार महीनों से वक्री था और उसके कुछ अनुभव भी आपने देखे होंगे। आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो, हो रही थी, कॉम्प्लिकेशंस हो रहे थे, लेकिन पिछले करीबन पंद्रह बीस दिनों में आप दोनों में जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी पॉजिटिवली होता हुआ नजर आ रहा है और इस महीने में मतलब जनवरी के महीने में भी ये जो बात है वैसी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी देखी जाएगी। पैसे के मामलात में भी बहुत ऐसी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। जो भी आपने काम किया, जो भी आप काम कर रहे हो उसके जो आउटपुट है वो अच्छे मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आपके जो रिसोर्सेस है, मतलब पैसे कमाने के जो रिसोर्स है, इनकम के जो रिसोर्सेस है वो भी बढ़ते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार अगर आपको किसी भी प्रकार का काम करना है, किसी को कोई कमिटमेंट करनी है, प्रॉमिसेस करने हैं, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय लेने हैं, तो भी ये जो गुरु का भ्रमण है वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात कॉन्फिडेंस, जो कि आपकी राशि में कभी-कभी कम होता है, इस वजह से आप जो डिसीजन है वो जल्दी नहीं ले पाते। लेकिन अब ये मतलब इस महीने में आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। आपके आप निर्णय या फिर डिसीजन बहुत ही अच्छे लेते हुए नजर आएंगे, जो कि काफी अच्छी बात होगी। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो गुरु का भ्रमण जो कि आपके सप्तम भाव में है, स्वयं के राशि में, मीन राशि में, आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। अब ये जो शुक्र ग्रह है, ये शुक्र ग्रह आपका भाग्येश भी है और आपका धनेश भी है, सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है आपके राशि के लिए, जो कि आपके पंचम भाव में भ्रमण कर रहा है। और दिनांक 23 तारीख के बाद ये जो शुक्र है वो आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा। तो महीने के करीबन बहुत बड़ा जो कालावधि है इसमें ये जो शुक्र है वो आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा। बहुत ही अच्छी बात है। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, जिस इसके पहले भी गुरु के बारे में मैंने कहा था कि पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के बड़े स्ट्रेस, प्रॉब्लम, कॉम्प्लिकेशंस या फिर दिक्कत इस महीने में नहीं आएगी। तो शुक्र भी इसी के बारे में ये नोटिफाई कर रहा है। तो शुक्र का जो भ्रमण है वो भी आपके लिए काफी ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो उसमें कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट आपको मिल जाएगी या फिर आप इन्वेस्टमेंट कर पाओगे और उसको कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। जो भी आप अनुमान लगाओगे वो काफी सही साबित होते हुए नजर आएंगे। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ भी आपकी जो इंटरेक्शन है वह काफी मायनों में अच्छी नजर आती हुई नजर आएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। खास करके जो भी मतलब पैसे के मामले में जो भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन है वो काफ़ी मायने में कम होते हुए नजर आएंगे। तो शुक्र का ये जो भ्रमण है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित हो, हो सकता है। उसी प्रकार यह भी बात हो सकती है कि अगर आप सिंगल हो तो रिलेशनशिप में आप आ सकते हो या फिर रिलेशनशिप के लिए बहुत ही अच्छा माहौल तैयार होगा। और जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो शुक्र का भ्रमण है काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शनि ग्रह के बारे में। अब ये जो शनि है, ये शनि ग्रह आपके राशि का पंचमेश भी है, षष्ठेश भी है, जो कि आपके पंचम भाव में पिछले करीबन दो ढाई सालों से चल रहा था। अब ये जो शनि है, ये शनि करीबन 18 तारीख के बाद आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा स्वयं की राशि में। तो ये जो शनि का भ्रमण है वो वैसे भी देखा जाए तो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अब यहाँ पर एक बात है जिसके बारे में थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि अगर जो भी मतलब गर्भवती महिला है उनके लिए जो शनि का भ्रमण है वो थोड़ा बहुत दिक्कतें आ ला सकता है। तो थोड़ा सा खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक है। और वैसे भी देखा जाए तो आपकी जो राशि है वो हेल्थ इश्यूज आपके राशि में किसी न किसी प्रकार के होते हैं। वो डायरेक्टली हो सकते हैं या फिर इनडायरेक्टली हो सकते हैं। कभी-कभी मानसिक ज़्यादा होते हैं या फिर पेट और पीठ के संदर्भ में भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। तो ये जो बातें हैं वो होती रहेगी। जैसे कि शनि आपके षष्ठ भाव में चला जाएगा तो अगर आपकी कोई मेडिकल हिस्ट्री है तो उसके बारे में ये जो प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन थोड़े से ज़्यादा उसके लक्षण दिखाई दे सकते हैं। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले ढाई सालों में जो आप नए कोई आपके इनकम सोर्सेस वगैरह बढ़ने के चांसेस है, उसी प्रकार जो व्यक्ति जॉब के बारे में सोच रहे हैं, जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे हैं, तो उनके लिए भी ये जो शनि का भ्रमण है वो काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। हालांकि ये जो शनि है वो किन किन चीज़ों पर असर कर सकता है, उसके जो परिणाम है वो कौन से हो सकते हैं, इसके बारे में हम स्वतंत्र रूप से वीडियो अपलोड करेंगे। शनि का जो भ्रमण या फिर शनि का जो राशांतर हो रहा है मकर राशि से कुंभ राशि में, तो उसका जो प्रभाव है वो किस प्रकार से होगा उसके बारे में डिटेल में वीडियो हम अपलोड करेंगे, जरूर देखना। अब इस महीने के बारे में मैंने जैसे कहा कि बहुत कुछ ऐसी स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, फिर बहुत कुछ इसके बारे में तनाव लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो शनि है वो सबसे स्लो मूविंग प्लैनेट है। मतलब एक जो राशि है वो क्रॉस करने के लिए करीबन ढाई साल लेता है, तो वो जैसे ही आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा तो वो वन नाइट चेंज तुरंत परिणाम नहीं देगा। जैसे कि 18 तारीख को वो चेंज होने जा रहा है तो वो उसके जो परिणाम है षष्ठ भाव के वो आपको फरवरी से मिलना शुरू हो जाएंगे। मतलब 10-15 दिन वो लेगा जरूर कि उसके जो परिणाम है वो सही रूप से आपके सामने आने के लिए। तो जनवरी महीने में किसी भी प्रकार की दिक्कत या प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपको बिल्कुल भी नहीं आएंगे। और जैसे मैंने कहा कि इसके बारे में हम डिटेल में वीडियो अपलोड करेंगे, उसमें काफ़ी डिटेल में आपको बताया जाएगा। दूसरा जो महत्वपूर्ण बात है वो है राहु और केतु के बारे में। अब जैसे कि जो राहु है वो आपके षष्ठ अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है और जो केतु है वो आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है। लेकिन राहु और केतु के साथ कोई अन्य ग्रह महत्वपूर्ण किसी भी प्रकार की युति या फिर अन्य प्रकार के योग न करने का कारण इसके जो परिणाम है वो आपको सीधे सीधे नहीं मिलेंगे। लेकिन फिर भी थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। ग्रह योग जो होते हैं उसके जो परिणाम होते हैं वो भी मिलते जरूर है, वो किस प्रकार के होंगे उसके बारे में चर्चा करेंगे। जैसे कि दिनांक 5 तारीख को रवि और हर्षल का त्रिकोण योग होने जा रहा है। रवि जो कि आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ जो हर्षल है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो इन दिनों में मतलब आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, खास करके आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना, पिकनिक पर जाना, आउटिंग करना, इस प्रकार की जो बातें हैं वो होने की संभावना ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार अगर आप घर लेना चाहते हो या फिर घर चेंज करना चाहते हो तो उसके लिए भी ये जो रवि हर्षल का त्रिकोण योग दिनांक 5 तारीख को होने जा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल होगा। उसी प्रकार दिनांक 7 तारीख को रवि और बुध की युति भी होने जा रही है आपके चतुर्थ भाव में। अब ये जो युति है बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर आउटिंग करना, घर चेंज करना, अगर आप नई वास्तु लेना चाहते हो तो उसके लिए भी ये जो रवि बुध की जो युति है, वास्तु नहीं लेना चाहते हो, वास्तु में कोई रिनोवेट करना चाहते हो तो उसके लिए ये जो रवि बुध की युति आपके चतुर्थ भाव में दिनांक 7 तारीख को होने जा रही है वो महत्वपूर्ण होगी। उसी प्रकार दिनांक 8 तारीख को बुध और हर्षल का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। बुध जो कि आपके चतुर्थ भाव में है उसके साथ आपके अष्टम भाव का जो हर्षल है वो त्रिकोण योग करने जा रहा है और यह जो त्रिकोण योग है वो 8 तारीख को होने, होने जा रहा है। अब ये भी शुभ फलदायी होगा, खास करके 2-3 मामलों में इसके जो प्रभाव है वो आपको मिल सकते हैं। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है। उसी प्रकार घर के मामले में कोई भी अगर आपको काम करना है, कोई नई वस्तु लेनी है किसी भी प्रकार का, तो इस, इसके लिए जो बुध हर्षल का जो त्रिकोण योग है वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। उसी प्रकार शुक्र और मंगल का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके पंचम भाव में है उसके साथ आपके भाग्य भाव का जो मंगल है वो त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब ये जो ग्रह योग है वो 9 तारीख को होने जा रहा है, बहुत ही शुभ फलदायी साबित होगा, खास करके पैसे के मामले में, इनकम के मामले में, रिलेशनशिप के मामले में। उसी प्रकार जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो त्रिकोण योग है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। अब ये जो शुक्र मंगल का त्रिकोण योग है वो दिनांक 9 तारीख को होने जा रहा है। उसी प्रकार दिनांक 14 तारीख को शुक्र और हर्षल का केंद्र योग होने जा रहा है। हर्षल जो कि आपके अष्टम भाव में है, उसके साथ आपके पंचम भाव का जो हर्षल है वो त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब ये जो ग्रह योग है दिनांक 14 तारीख को होने जा रहा है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। इन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, खास करके शेयर मार्केट से डील करने वाले किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार भविष्यकालीन योजनाओं के बारे में अगर आप सब सोच रहे हो तो इन दिनों में, मतलब दिनांक 13, 14, 15 तारीख, इन दो तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, जिसकी वजह से महत्वपूर्ण निर्णय आपके भविष्य के बारे में हो सकते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट के बारे में हो सकते हैं, वो बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो निर्णय हैं वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार दिनांक 22 तारीख को शुक्र और शनि की युति होने जा रही है। ये बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी युति है, आपके पंचम भाव में होने जा रही है। जो भी महत्वपूर्ण काम आपको करने हैं जिसके बारे में आप थोड़ा सा साशंक हो, आपको नहीं लग रहा, आपको कॉन्फिडेंस नहीं है या फिर उसके बारे में आपको रिस्क फैक्टर, तो ऐसे कोई भी जो निर्णय है वो दिनांक 22 तारीख को ले, आप ले सकते हो। शुक्र और शनि की युति होने जा रही है आपके पंचम भाव में, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। उसी प्रकार जो पूर्णिमा है वो इस महीने की 6 तारीख को है, जो अमावस है वो 21 तारीख को है। तो पूर्णिमा और अमावस के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, क्योंकि इन दिनों में रवि चंद्र का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इस वजह से हमारी जो भावनाएं होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा तीव्रतम होती है, और जब भी भावनाएं आपकी तीव्रतम होती है तब जो भी निर्णय लेते हो वो चूकने की संभावना ही काफ़ी ज़्यादा बनती है। इस वजह से किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय इन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना, ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आपके लिए जो भी स्ट्रेस, टेंशन, प्रॉब्लम वाली स्थिति हुई थी पिछले करीबन ढाई से तीन महीनों से, तो वो इस महीने के करीबन 14-15 तारीख से धीरे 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 कम होता होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार किसी प्रकार स्ट्रेस या फिर टेंशन आपको, और खास करके आपको पैसे के मामले में ये जो संपूर्ण महीना है वो काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है, हो सकता है कि आप नई रिलेशनशिप में भी आ सकते हो, और जो भी अगर, अगर आपकी रिलेशनशिप शुरू है उसमें भी कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलना शुरू हो जाएंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। उसी प्रकार जो व्यक्ति विवाह सुख है, मतलब जो नवक युवत युवतियाँ जो विवाह सुख है, उनके लिए भी ये जो संपूर्ण कालावधि है इस महीने का जनवरी का, वो काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था कन्या राशि का जनवरी 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना, और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।